हेलो फ्रेंड, तो आज की वीडियो में देखने वाले हैं कौन सी ऐसी medicins हैं जो pregnancy के दौरान महिलाओं को दी जाती है। देखिए, सभी medicins हम महिलाओं को pregnancy के दौरान नहीं दे सकते, कुछ ही दवाएँ हैं जो हम pregnancy के दौरान दे सकते हैं। तो सबसे पहले जो हमारी medicins यहाँ पे आती है उसका नाम है स्मूथ, बहुत ही पॉपुलर medicins है। ठीक है, अगर इसके कंपोजिशन के बारे में बात करते हैं तो इसमें कैल्शियम डोबिसिलेट और डॉक्यूसेट सोडियम सोडियम पाया जाता है। ठीक है, इसके कंपोजिशन की बात करते हैं। अगर, अगर इसके यूज़ की बात करते हैं तो किस काम में आता है, तो इसका यूज़ जो होता है, जो कॉन्स्टिपेशन होता है, अगर किसी महिला को कब्ज बन गया है तो कॉन्स्टिपेशन को ठीक करने के लिए इसको हम देते हैं। अगर इस टेबलेट के मतलब इस कैप्सूल के साइड इफ़ेक्ट के बारे में देखें तो अगर आप इस टेबलेट को लेते हैं, मतलब कोई भी महिला लेती है तो उसको डायरिया हो सकता है या तो उसको वॉमिटिंग और नोजिया हो सकती है। अगर डोजेस के बारे में बात करते हैं, ठीक है, तो यह जो होता है पाँच एम जी दिन में दो बार लेना रहता है। ठीक है, अब बात करते हैं दूसरा कौन सी pregnancy safe medicine है, उसका नाम है एविल, बहुत ही पॉपुलर है। इसके कंपोजिशन के बारे में बात करते हैं तो इसमें जो है फेनरामाइन मैलेट पाया जाता है। इस तरीके से यहाँ पे देख भी सकते हैं, injection के फॉर्म में हमारा यह आता है। ठीक है, अगर इसके यूजेस के बारे में बात करते हैं तो इसका जो यूज़ है एलर्जी कंडीशन में किया जाता है। मतलब कि अगर जो pregnancy फीमेल है, ठीक है, उसको जो है मौसमी फीवर हो गया है, उसको ट्रीट करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। अगर जो है नाक बह रही है, मतलब कि रनी नोज़, ठीक है, नाक बह रही है तब भी इसका यूज़ किया जाता है। और अगर बॉडी में ईचिंग हो रही है तो ईचिंग को भी ठीक करने के लिए इसको दिया जाता है। अगर स्किन में रैशेस दिखाई देने लगते हैं, ठीक है, स्किन में रैशेस दिखते हैं तो उसको भी ठीक करने के लिए इसका हम यूज़ करते हैं। अगर इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करते हैं तो इसके, इसको लेने से डायरिया हो सकता है, डाइजीनेस मतलब चक्कर आ सकते हैं, स्टमक में पेन हो सकता है, नोजिया, वोमिटिंग हो सकती है। ठीक है, अगर इसके डोजेस के बारे में बात करते हैं तो इसको फीमेल को दिन में दो बार पच्चीस एम जी देना चाहिए। अब आगे अगली देखते हैं कि अगला जो हमारा यहाँ पे आता है टैबलेट फॉर्म में फेनेग्रन के नाम से ये हमारा आता है। अगर इसके कंपोजिशन के बारे में बात करते हैं तो इसमें जो है प्रोमेथाजीन पाया जाता है। ठीक है, तो, तो एक तरीके की जो एंटी हिस्टामिनिक ये हमारा सब्सटेंस है, एजेंट है बोल सकते हैं। अगर इसका यूजेस के बारे में बात करते हैं तो इसका यूज़ भी एलर्जी कंडीशन में दिया जाता है। एलर्जी कंडीशन का मतलब है कि अगर किसी को स्किन में रैशेस हो गए हैं, ईचिंग हो रही है, बॉडी में इन्फ्लामेशन हो गया है, तो उसको ठीक करने के लिए इसका यूज़ करते हैं। अब अगर इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करते हैं, मतलब इस टेबलेट को लेने से क्या होगा, तो डायरिया हो सकती है, डाइजीनेस हो सकता है, स्टमक में पेन हो सकती है, नोजिया वोमिटिंग हो सकती है। डोजेस के बारे में बात करते हैं तो इसको टेन एम जी दिन में दो बार लेना रहता है। अब अगली जो हमारी यहाँ पे टेबलेट आती है, यह आती है हाइपर्स फिफ्टी के नाम से आती है। तो इसके कंपोजिशन की बात करते हैं तो इसमें हमारा एटनोलॉल पाया जाता है, जो एक तरीके की हमारी बीटा ब्लॉकर है। मतलब कि इसका यूजेस के बारे में बात करते हैं, अगर किसी भी फीमेल का जो ब्लड प्रेशर जो है बढ़ गया है तो उसको ठीक करने के लिए हम इस टैबलेट का यूज़ करते हैं। बहुत ही पॉपुलर सिप्ला के द्वारा बनाया भी जाता है, ठीक है। अगर इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करते हैं तो पहला साइड इफ़ेक्ट है कि अगर इस टैबलेट को कोई भी फीमेल लेती है तो उसके जो धुंधला दिखाई दे सकता है, डाइजीनेस मतलब चक्कर आ सकता है, नोजिया वॉमिटिंग हो सकता है, ये साइड इफ़ेक्ट है, ठीक है। बहुत ही अच्छी मेडिसिन से हमारी मानी जाती है। अगर इसके डोजेस के बारे में बात करते हैं तो इसको पचास एम जी दिन में दो बार लेना रहता है। अब बात करते हैं अगला जो हमारा मेडिसिन आता है, जो pregnancy safe medicine है, वह हमारा सिफिक्स 200 के नाम से आता है, जिसमें हमारा कंपोजिशन सिफेक्सिम पाया जाता है, ठीक है। अगर इसके यूजेस के बारे में बात करते हैं, जो सिफेक्सिम टेबलेट है, यह एक तरीके का हमारा जो है Antibiotic medicine है। Antibiotic medicine का मतलब कि यह क्या करता है कि हमारे बॉडी में होने वाले जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए यूज किया जाता है। अगर इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करते हैं, अगर इस टेबलेट को कोई भी फीमेल लेती है तो इसको डायरिया हो सकता है, नोजिया वोमिटिंग हो सकती है, स्टमक में पेन हो सकता है। डोजेस के बारे में बात करते हैं तो यह टेबलेट जो होती है दिन में दो बार लेनी रहती है। एक टेबलेट जो होती है हमारी 200 सौ एम जी की आती है। अब बात करते हैं अगले मेडिसिन का जो बहुत ही पॉपुलर है, पेंटाप फोर्टी के नाम से आता है। आपने इसको मार्केट में देखा होगा, ठीक है। अगर किसी भी फीमेल्स को मतलब गैस जो गैस बन गई है उसके पेट में, मतलब कि गैस्ट्रिक रिफ्लेक्स हो गया है, ठीक है, उसको ट्रीट करने के लिए इसको यूज़ करते हैं। अगर इसके कंपोजिशन के बारे में बात करते हैं तो इसमें पेंटाप्राजोल पाया जाता है, ठीक है। एक तरीके का प्रोटॉन पंप इनहिबिटर हमारा यह होता है। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, तो अगर इस टैबलेट को फीमेल लेती है तो उसको हेडेक हो सकता है, मतलब कि सर में दर्द हो सकता है, डायरिया हो सकती है, नोजिया वोमिटिंग हो सकती है, स्टमक में पेन हो सकता है। डोजेस के बारे में बात करते हैं तो चार चालीस एम जी की हमारी टैबलेट आती है, तो इसको दो दिन में दो बार लेना रहता है। मतलब कि अगर एक दिन में दो टैबलेट ले रहे हैं तो दो गुणे चालीस कर दीजिए, अस्सी एम जी एक दिन में लेना रहता है इसको।
अब बात करते हैं अगला जो मेडिसिन आता है एसी लॉक के नाम से आता है, बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन है, आपने इसका नाम तो सुना ही होगा। इसमें अगर इसके कंपोजिशन के बारे में बात करते हैं तो इसमें रेंटनाडीन पाया जाता है। तो इसका भी यूज़ जो होता है कि अगर किसी भी फीमेल को गैस बन गई है तो उसको ट्रीट करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करते हैं तो इसका जो साइड इफ़ेक्ट है कि अगर इस टेबलेट को कोई भी फीमेल लेती है तो डायरिया हो सकती है, नोजिया वोमिटिंग हो सकती है, स्टमक में पेन हो सकता है। अब बात करते हैं डोजेस के बारे में, तो डेढ़ सौ एम जी की जो टेबलेट हमारी एक टेबलेट आती है, इसको दो दिन दिन में दो बार लेना रहता है। अगर एक टेबलेट जो होती है 150 की होती है, टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, एक दिन में 300 सौ एम जी इसको लेनी रहती है। अब बात करते हैं जो अगला मेडिसिन आता है हमारा कालपाल, बहुत ही पॉपुलर है, बच्चे बच्चे जानते हैं इसके बारे में, ठीक है। तो अगर इसके कंपोजिशन के बारे में बात करते हैं तो इसमें हमारा पैरासीटामोल हमारा कंपोजिशन पाया जाता है। तो इसका जो यूजेस के बारे में बात करते हैं, जानते हैं, आप भी जानते होंगे कि कोई कहीं पे भी दर्द होता है बॉडी में तब ले लेते हैं, बुखार को ठीक करने के लिए इसका यूज़ कर लेते हैं। तो कई सारे इसके यूजेस भी हैं। डोजेस के बारे में बात करते हैं, अगर इस टेबलेट को लेना रहता है तो आपको दिन में दो बार लेना रहता है। कभी-कभी डॉक्टर लोग तीन बार भी प्रिस्क्राइब करते हैं, जैसे फीवर उवर के कंडीशन में, ठीक है। साइड इफेक्ट के बारे में बात करते हैं, अगर इस टेबलेट को लेते हैं तो स्किन में रैशेस हो सकते हैं, सॉरी स्किन एलर्जी हो सकती है, ठीक है, स्किन में रैशेस भी हो सकते हैं। अब बात करते हैं अगला जो हमारा आता है लूज़। लूज एक तरीके का हमारा सॉल्यूशन आता है यूएसपी के अकॉर्डिंग। इसमें हमारा कंपोजिशन पाया जाता है लैक्टुलोज पाया जाता है, ठीक है। यह जो होता है कॉन्स्टिपेशन को ठीक करने के लिए यूज़ किया जाता है, मतलब किसी भी फीमेल को अगर कब्ज़ बन गया है, ठीक है, कब्ज़ को ठीक करने के लिए हम इस जो है सॉल्यूशन का यूज़ करते हैं। अगर इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करते हैं तो इसका, इसको अगर आप लेते हैं तो डायरिया हो सकती है, नोजिया वोमिटिंग हो सकती है। अगर इसके मतलब डोजेस के बारे में बात करते हैं, इसको दिन में दो बार पाँच एम एल लेना रहता है, मतलब कि एक टाइम अगर पाँच एम एल ले ले रहे हैं तो दूसरे टाइम लेंगे तो मतलब कि दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, एक दिन में टेन एम एल आपको इसको लेना रहेगा, ठीक है। अब बात करते हैं अगला जो हमारा मेडिसिन बहुत ही पॉपुलर है आइबुजेसिक प्लस, यह भी बच्चा बच्चा जानता है, ठीक है। तो एक तरीके के ये हमारी एनाल्जेसिक medicins होती है और एंटीपायरेटिक medicins होती है, मतलब यह कि जब किसी को सीवियर पेन होता है, ठीक है, उसको ठीक करने के लिए हम इस medicins का यूज़ करते हैं। अब बात करते हैं इसके कंपोजिशन की, तो इसमें हमारा आइबुप्रोफेन पाया जाता है जो सॉल्ट है, ठीक है। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के, तो अगर आप इस टैबलेट को लेते हैं तो डायरिया हो सकती है, नोजिया वोमिटिंग हो सकती है, स्टमक में पेन हो सकता है, ठीक है। अब बात करते हैं अगला जो हमारा आता है यहाँ पे टैबलेट आता है ओमी के नाम से आता है, यह भी सभी लोग जानते हैं। तो इसमें कंपोजिशन पाया जाता है जो ओमीप्राजोल पाया जाता है। यह भी क्या होता है कि अगर हमारे बॉडी के अंदर गैस ज़्यादा बन गई है तो गैस को कम करने के लिए, मतलब गैस गैस्ट्रिक रिफ्लक्स को कम करने के लिए हम ओमीप्राजोल जो होता है कैप्सूल, इसका यूज़ करते हैं। ठीक है, अब इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करते हैं तो अगर इस मतलब कि कैप्सूल्स को लेते हैं तो हेडेक मतलब सर में दर्द हो सकता है, डायरिया हो सकती है, नोजिया, वोमिटिंग और स्टमक में पेन हो सकता है। अब बात करते हैं इसके डोजेस के, तो इसको भी दिन में दो बार लेना रहता है। ठीक है, अब बात करते हैं हमारा जो यहाँ पे अगला टेबलेट, अगला हमारा जो कैप्सूल दिया गया है मॉक्स के नाम से आता है। इसके कंपोजिशन जो होता है एमॉक्सीफ्लक्सस एमॉक्सिसिलिन होता है। ठीक है, तो बहुत ही पॉपुलर यह हमारा मेडिसिन होता है। तो इसके अगर यूजेस के बारे में बात करते हैं तो इसका जो यूज़ है यह बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए किया जाता है, ट्रीट बैक्टीरियल इन्फेक्शन। ठीक है, तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। जैसे मान सकते हैं कि अगर कहीं पे गले में गले में इन्फेक्शन है तो उसको ट्रीट करने के लिए हम एमॉक्सी टेबलेट का यूज़ करते हैं। ठीक है, अगर कान में इन्फेक्शन है तब भी इसका यूज़ करते हैं। अगर जो है स्किन में इन्फेक्शन है तब भी इसका यूज़ कर सकते हैं। अगर यूटीआई मतलब कि यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन है तब भी आप एमॉक्सी का यूज़ कर सकते हैं। अगर किसी को टाइफाइड है तब भी एमॉक्सी का यूज़ कर सकते हैं। अगर इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करते हैं, इस कैप्सूल को लेने से डायरिया हो सकती है, नोजिया, वोमिटिंग हो सकती है, स्टमक में पेन हो सकता है। ठीक है, अगर इसके डोज के बारे में बात करते हैं तो इसका डोज यही है कि आपको 250 mg दिन में दो बार लेनी रहती है, मतलब एक टाइम 250 खाएंगे, ठीक है, दूसरे टाइम भी 250 खाएंगे, मतलब कि एक दिन में 500 mg आपको इसको लेनी है। अब हमारी यहाँ पे लास्ट में जो मेडिसिन सबसे आती है जो प्रेगनेंसी सेफ है, यह हमारा आता है एरिथ्रोसिन 250 के नाम से आता है। इसके कंपोजिशन के बारे में बात करते हैं तो इसमें जो सॉल्ट है एरिथ्रोमाइसिन पाया जाता है, जो एक तरीके की एंटीबायोटिक है। इसके अगर यूज के बारे में बात करते हैं तो इसका अगर किसी को, किसी भी फीमेल्स को अगर जो है सिफेलिस हो गया है, मतलब कि एक तरीके का सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ है सिफेलिस हमारा, तो सिफेलिस को ट्रीट करने के लिए इसका यूज़ करते हैं। जो अगर किसी को एक्यूट रीनल इन्फ्लामेशन हो गया है तब इसको ठीक करने के लिए यूज़ करते हैं। ठीक है, अगर किसी को स्किन इन्फेक्शन हो गया है तब भी इसको ठीक करने के लिए हम यूज़ करते हैं। मतलब अगला जो इसका यूज़ है आर आई टी में भी इसका यूज़ करते हैं। आर आई टी का मतलब respiratory R T I, sorry R T I respiratory tract infection अगर हो गया, मतलब कि अगर गले में कोई इन्फेक्शन, मतलब रिस्पायरेटरी ट्रैक में अगर कोई इन्फेक्शन हो गया है तो उसको ट्रीट करने के लिए हम इस टेबलेट का यूज़ करते हैं। अगर इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करते हैं तो साइड इफ़ेक्ट दिख नहीं रहा होगा, मैं आपको यहाँ पे बता दे रहा हूँ। तो इसका साइड इफ़ेक्ट है, अगर इस टेबलेट को लेते हैं तो दस्त हो सकती है, मतलब कि डायरिया हो सकती है। ठीक है, नोजिया, वॉमिटिंग हो सकती है, ठीक है। अगर आप इस टैबलेट को लेते हैं तो स्टमक में पेन हो सकता है। ये सारे इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। अगर इसके डोज के बारे में बात करते हैं तो इसका डोज यही है कि आपको 250 mg जो है एक टाइम लेना है, मतलब इसको दिन में दो बार खाना है, मतलब कि 500 mg पूरे दिन में आपको इस टैबलेट को लेनी है। Thanks for watching. आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं ऐसे मेडिसिन के जानकारी के साथ। Thanks for watching.